नमस्कार दोस्तों, RK verma ELECTRICAL channel पर आपका स्वागत है। तो आज का हमारा टॉपिक रहेगा सेफ्टी चिन्ह, जो प्रत्येक एग्जाम में एक से दो नंबर के अवश्य पूछे जाते हैं, तो उनके बारे में कुछ थोड़ा विस्तार से बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले हमारे होते हैं निषेधात्मक चिन्ह यानी मैंडेटरी साइन। तो इनकी पहचान सबसे पहले इसके बारे में बताते हैं क्यों यूज़ किए जाते हैं। इन चिन्हों का प्रयोग प्रयोगशाला में किसी कार्य को ना करने की सलाह दी जाती है। और पहचान की बात करें तो इनका वृत्ताकार धरातल होता है और सफ़ेद रंग के धरातल पर लाल रंग की क्रॉस पट्टी तथा लाल रंग के बॉर्डर पर काले रंग से ये चिन्ह बनाए जाते हैं। आप देख सकते हो वृत्ताकार सफ़ेद धरातल पर लाल रंग की क्रॉस पट्टी तथा बॉर्डर होता है और काले रंग से ये चिन्ह बनाया जाता है, तो इसकी पहचान होती है। जैसे कि सबसे पहले आप देख पा रहे होगे नो कैमरा, यानी कैमरा का उपयोग वर्जित है। नो राइटिंग यानी लिखाई करना वर्जित है। नो पब्लिक नोडिटी, ऐसे करके ये चिन्ह होते हैं। नॉट हंटिंग मतलब शूटिंग करना वर्जित है। डू नॉट कैच बटरफ्लाई यानी तितलियों को पकड़ना मना है। Do not make a loud noise मतलब तेज़ आवाज़ में बोलना मना है। ऐसे करके ये चिन्ह होते हैं। तो एग्जाम में एक से दो नंबर के अवश्य पूछे जाते हैं। दूसरे नंबर की बात करें तो दूसरे नंबर पे आते हैं हमारे मैंडेटरी, मैंडेटरी चिन्ह। पहचान की बात करें सबसे पहले वे क्यों यूज़ किए जाते हैं? प्रयोगशाला में किसी कार्य को करने की सलाह दी जाती है। इन चिन्हों के द्वारा प्रयोगशाला में किसी कार्य को करने की सलाह दी जाती है। पहचान की बात करें, वृत्ताकार नीले धरातल पर सफ़ेद रंग का संकेतक बनाया, बना हुआ होता है, तो इसकी पहचान होती है। पहचान एक बार फिर बता देता हूँ। वृत्ताकार नीले रंग के धरातल पर सफ़ेद रंग से संग से संकेतक बनाया जाता है, तो इनकी पहचान होती है। जैसे head protection must be wrong, footwear must be wrong, ऐसे करके ये चिन्ह आपको देखने को मिल जाते हैं।
तीसरे नंबर की बात करें तो तीसरे नंबर पे आते हैं हमारे वार्निंग चिन्ह। वार्निंग चिन्ह यानी चेतावनी चिन्ह। पहचान की बात करें तो इनकी आकृति त्रिभुजाकार होती है। बहुत ही ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है वार्निंग चिन्ह। अभी भी पिछले एग्जाम डीएमआरसी में पूछा गया है। डीएमआरसी में ऐसे करके पूछा गया था, वार्निंग चिन्ह का धरातल किस प्रकार का होता, कैसे कैसे रंग का होता है। तो सबसे पहले पहचान की बात करें तो आकृति त्रिभुजाकार होती है और पीले रंग का धरातल होता है, काले रंग की क्रॉस पट्टी होती है और जो आपका चिन्ह जो होता है वो काले रंग से बनाया जाता है। ये इसकी पहचान है। बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है आज का ये, आप देख पा रहे होगे। सामान्य वह सब चिन्ह है ये। चौथे नंबर और लास्ट की बात करें तो आप देख पा रहे होगे। चार नंबर की बात करें तो आपके चार नंबर आते हैं इंफॉर्मेटिव साइन यानी सूचनात्मक चिन्ह। पहचान की बात करें तो पहचान इनकी आकृति वर्गाकार होती है और हरे रंग के धरातल पर सफ़ेद रंग का चिन्ह होता है, चिन्ह बना हुआ होता है, आप देख सकते हैं। तो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट की बात करें तो इंफॉर्मेटिव यानी सूचनात्मक चिन्ह और आपके तीसरे नंबर के जो वार्निंग चिन्ह बहुत ही ज़्यादा करके एग्जाम में पूछे जाते हैं। इनका कलर भी पूछ लिया जाता है कि धरातल किस कलर का बना होता है या संकेतक किस कलर का बना होता है, तो आप अच्छे से याद रख सकते हैं। उम्मीद है आपकी समझ में अच्छे से आ गए होंगे। इंफॉर्मेटिव चिन्ह वर्गाकार रंग, वर्गाकार आकृति होती है, नीले हरे रंग के धरातल पर सफ़ेद रंग का चिन्ह बनाया हुआ होता है, तो ये इनकी पहचान है। तो एक बार फिर दोहराई देता हूँ मैं शुरू से।
एक बार फिर रिपीट करे देता हूँ, निषेधात्मक चिन्ह। ये संकेत कुछ क्रियाकलापों को कार्यशाला में न करने की चेतावनी देते हैं, जैसे धूम्रपान न करना, आग न जलाना, जलती आग को हाथ से न बुझाना, पैदल न चलना, पैदल चल के सड़क को पार न करना। पहचान, ये संकेत वृत्ताकार लाल रंग के बॉर्डर और लाल रंग की क्रॉस पट्टी, लाल रंग की क्रॉस पट्टी युक्त मध्य का धरातल श्वेत रंग का होता है और काले रंग से संकेत बनाए जाते हैं। तो इनकी पहचान है। दूसरे नंबर मैंडेटरी सकारात्मक चिन्ह। इस प्रकार के संकेतों के द्वारा कार्यशाला में अपनाए जाने वाले सुरक्षा साधनों के प्रति आग्रह किया जाता है, जैसे दस्ताने, टोप, चश्मा, जूते, मास्क, सुरक्षा पेटी आदि पहनने का आग्रह करना। पहचान की बात करें, ये संकेत नीले रंग के वृत्ताकार धरातल पर श्वेत रंग से बनाए जाते हैं। तीसरे नंबर की बात करें, वार्निंग यानी संचेतक चिन्ह। इस प्रकार के संकेतों द्वारा कार्यशाला कारीगरों एवं आगंतुकों को खतरे के प्रति संचेत किया जाता है, जैसे विद्युत झटका विद्युत झटका लगने का, आग का, विस्फोटक का, सिरोपरी भार का, लिफ्ट का, लेजर बीम का इत्यादि। पहचान की बात करें, ये संकेत त्रिभुजाकार पीले रंग के धरातल पर काले रंग के बॉर्डर युक्त एवं काले रंग से बनाए जाते हैं। तो इसकी पहचान थी। लास्ट की बात करें चौथे नंबर की, सूचनात्मक यानी इंफॉर्मेटिव चिन्ह। इस प्रकार के संकेतों द्वारा कार्यशाला कारीगरों एवं आगंतुकों को उपलब्ध कराई जाती है, सूचना उपलब्ध कराई जाती है, जैसे प्राथमिक चिकित्सालय स्थल, पेयजल। पहचान की बात करें, ये संकेत वर्गाकार धरातल पर सफ़ेद रंग से बनाए जाते हैं तथा हरे रंग का धरातल होता है। उम्मीद करता हूँ ये सब कुछ आपके सही समझ में आया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे कि आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। धन्यवाद दोस्तों।